ओम शान्ती मुरुली का तारिक है चे बारा दो हसार उन्निस मीटे बच्चे तुमारे पास मन मना बव और मद्या जीबव के तीक्ष्ण बाणे इनी बाणों से तुम माया पर विजय प्राप्त कर सकते हो प्रश्ण बच्चों को बाप की मदद किस आदार पर मिलती है बच्चे बाप की शुक्रिया किस रूप से मनाते है उत्तर जो बच्चे जितना बाप को प्यार से याद करते है उतना बाप की मदद मिलती है प्यार से बाते करो अपना कनेक्शन टीक रखो श्रीमत पर चलते र होतो, बाप मदद करता रहेगा, बच्चे बाप की शुक्रिया मनाते, बाबा आप परमदाम से आकर हमें पतित से पावन बनाते हो, आपसे हमें कितना सुक मिलता है, प्यार में आसू भी आजाते हैं, ओम शांती, बच्चों को सबसे प्रिये मा और बाप और माबाप को फिर है बच्चे बहुत प्रिया अब बाप जिसको त्वमेव मात अश्चे पिता कहते हैं लोकिक माबाप को तो कोई ऐसे कह ना सके या महिमा है जरूर परन्तु किसकी है या कोई जानते नहीं अगर जाने तो वहां चला जाए और बहुतों को ले आने के लिए वहां चले जाए परन्तु ड्रामा की बावी ही ऐसी है जब ड्रामा पूरा होता है तब ही आते हैं आगे मूवी नाटक होते थे जब नाटक पूरा होता था तो सभी एक्टर्स स्टेज पर कड़े हो जाते थे यां भी बेहत का बड़ा नाटक है यां भी सारा बच्चों की बुद्धी में आना चाहिए सत्युक त्रेता द्वापर कल्युक यहां सारी चक्र का ज्ञान बुद्धी में हो यहां सारी सुरुष्टी का चक्र है ऐसे नहीं मूलवतन, सुख्ष्मवतन में चक्र फिरता है सुरुष्टी का चक्र यहां ही फिरता है गाया भी जाता है एक ओमकार सत्नाम या किसकी महिमा है बल ग्रंत में भी सिख लोग महिमा करते है गुरुनानक वाच अब एक ओमकार या तो उस एक निराकार परमात्मा की ही महिमा है परंतु या लोग परमात्मा की महिमा को बूल गुरु नानक की महिमा करने लगते हैं सद्गुरु की महिमा करने के बज़ाए सद्गुरु भी नानक को समझ लेते हैं वास्तों में सुष्टी बर में महिमा जो भी है उस एक की ही है और कोई की महिमा है नहीं अभी देखो ब्रह्मा में अगर बाबा की प्रवेशता नहीं होती तो या कवडी तूल्य है अभी तुम कवडी तूल्य से हीरे तूल्य बनते हो परमपिता परमात्मा द्वारा अब है पतित दुनिया ब्रह्मा की रात्री पतित दुनिया में जब बाप आते हैं और जो उनक को पहचान लेते हैं, वहां उस पर कुर्बान जाते हैं, आज की दुनिया में तो बच्चे भी दुंद कारी बन पड़ते हैं, देवताई कितने अच्छे थे, अभी वहां उनर्जन्म लेते लेते, तमो प्रदान बन गए हैं, सन्यासी भी पहले, बहुत अच्छे थे, पवि इत्रता ना होतो, कामचिता पर जल जाए, सत्यूग में कामकटारी होती नहीं, इस कल्यूग में सब कामचिता के कांटों पर बैटे हुए हैं, सत्यूग में तो ऐसे नहीं कहेंगे, वहां यहां पाइजन होता नहीं, कहते हैं न, अम्रुचोड विश्काहे को काये, विकार को ही पतित कहा जाता है आज कल मनुश्यत को देखो 10-12 बच्चे पईदा करते रहते हैं कोई काईदा ही नहीं रहा है सत्यूग में जब बच्चा पईदा होता है तो पहले से ही साक्षातकार होता है शरीर चोड़ने के पहले भी साक्षातकार होता है कि हम यहां शरीर चोड़ जाकर बच्चा बनोंगा और एक बच्चा भी होता है जास्ती नहीं सत्युग में एक ही बच्चा होता है जास्ती नहीं ला मुझीब चलता है रुद्धी तो होनी है जरूर परंतु वहाँ विकार होता नहीं बहुत पूछते हैं जब वहाँ विकार नहीं तो पैदाइश कैस बूलना चाहिए वहाँ योगबल से सब काम होता है योगबल से हम सृष्टी की राजयाई लेते हैं। पाहुबल सुरुष्टी की राजाई नहीं मिल सकते हैं। बाबा ने समझाया है, अगर कृष्षियन लोग आपस में मिल जाए तो सारी सुरुष्टी पर राज्य ले सकते हैं। परन्तु आपस में मिलते नहीं, ला नहीं कहता, इसलिए दो बिल्ले आपस में लड़ते हैं, और माकन तुम बच्चों को मिल जाता है, कृष्ण के मुख में माकन दिकाया है, या सुरुष्टी रूपी माकन है, बेहत का बाप कहते हैं, या योग बलकी लडाई, शास्त्रों में गाई हुई है, बावुबल की नहीं, उन्होंने फिर हिमसक लडाई शास्त्रों में दिका दी, उनसे अपना कोई संबंध नहीं, पांडवो कवरों की लडाई है नहीं, या अनेक दर्म, पांच हजार वर्ष पहले भी थे, जो आपस में लड़कर विनाश हुए, में माया रावन होता नहीं, वहां तोड़े ही रावन का बूत बना कर जलाएंगे, बूत चित्र कैसे से कैसे बनाते हैं, ऐसा कोई देत्य वहां असुर होता नहीं, या भी नहीं समझते हैं, पांच विकार स्त्री के हैं और पांच विकार पुरुष के हैं, उनको मिलाकर द रावन बना कर जलाते हैं मोस्ट बिलवेड बच्चों को अभी बेहत का बाप समझाते हैं बाप को बच्चे हमेशा नंबर वार प्यारे होते हैं कोई तो मोस्ट बिलवेड भी है तो कोई कम प्यारे भी है जितना सिकिलदा बच्चा होगा उतना जास्ति लव होगा यहां भी जो सर्विस पर तत्पर रहते हैं रहम दिल रहते हैं वहां प्यारे लगते हैं बक्ती मार्ग में रहम मांगते हैं न कुदा रहम करो मर्सी आनमी परन्तु ड्रामा को कोई जानते नहीं जब बहुत तमोह प्रदान बन जाते हैं, तब ही बाबा का प्रोग्राम है आने का, ऐसे नहीं ईश्वर जो चाहे कर सकते हैं या जब चाहे तब आ सकते हैं. अगर ऐसी शक्ती होती तो फिर इतनी गलानी क्यों मिले इतनी गाली क्यों कानी पड़े वनवास क्यों मिले या बाते बड़ी गुप्त है कृष्ण को तो गाली मिलना सके कहते हैं बगवान यह नहीं कर सकता है परंतु विनाश तो हो नाई है परंतु बचानी की तो बात ही नहीं है सबी को वापस ले जाना है स्थापना विनाश कराते है तो जरूर बगवान होगा ना परमपिता परमात्मा स्थापना करते हैं किसकी मुख्य बाद तुम पूछ भी सकते हों। बाप सबको ले जाते हैं विनाश और स्थापना कराना किसका काम हैं। यहां बाते बाप ही बैट समझाते हैं। देखो बच्चियां कितना प्रतिग्ना पत्र लिखती थी। कून से भी लिखती हैं। एक कता भी है ना कृष्णु कून निकला तो द्रवपती ने अपना चीर फाड कर बांध दिया। यहां लव है ना तुमारा लव है शुबाबा के साथ। इनका ब्रह्मा का कून निकल सकता है। इनको दुख हो सकता है लेकिन शुबाबा को कभी दुख नहीं हो सकता। क्यूंकि उनको अपना शरीर है नहीं। कृष्णु को अगर कुछ होगा तो दुख होगा। कृष्णु को अगर कुछ लगे तो दुख होगा ना। तो उनको फिर परमात्मा कैसे कह सकते हैं। बाप कहते हैं। मैं तो दुख सुख से न्यारा हां। बच्चों को आकर सदा सुकी बनाता हूं, सदा शू गाया जाता है, सदा शू सुक देने वाला कहते हैं, मेरे मीटे मीटे सिकिलदे बच्चे जो सपूत हैं, ग्यान दारन कर पवित रहते हैं, सच्चे योगी और ग्यानी रहते हैं, वा मुझे प्यारे लगते हैं, लवकिक बाप के पास भी कई बच्चे अच्चे होते हैं, कई बूरे बच्चे होते हैं, कोई कुल को कलंक लगाने वाले निकल पड़ते हैं, बहुत गंदे बन जाते हैं, यहां भी ऐसे हैं, आश्चरिवत बच्चा बननती, सुननती, कतनती, फिर भी फारकती देवनती, इसलिए ही निश्चव पत्र लिकुआ जाता है, तो वां लिकत फिर सामने दी जाएगी, ब्लड से भी लिक्तर देते हैं, ब्लड से लिक्तर प्रतिग्यां करते हैं, आज कल तुम कसम भी उठवाते हैं, परन्तु वां हैं जूटा कसम, इश्पर को हाजिर नाजिर जानना अर्थात, यहां भी इश्पर है, मैं भी इश्पर कसम उठाता हूं, बाब कहते हैं अभी तुम प्राक्टिकल में हाजिर नाजिर जानते हैं, बाबा इन आंकों रूपी किडकियों से देखते हैं, यहां पराया शरीर है, लोन पर लिया है बाबा काईदे सिर। सब बच्चों को समझाते हैं बाबा किरायेदार है इस ब्रह्मा के तन में मकान को काम में लाया जाता है न तो बाबा कहते हैं मैं या तन काम में लाता हूं बाबा इन किड़कियों से देखते हैं हाजिर नाजिर हैं आत्मा जरूर आरगन से ही काम लेग मैं आया हूँ तो जरूर सुनाऊंगा ना आरगंस यूज करते है तो जरूर किराया भी देना पड़ेगा तुम बच्चे इस समय नरक को स्वर्ग बनाने वाले हो तुम रोश्नी देने वाले हो जागरत करने वाले हो और सब कुम्बकरण की नींद में सोये पड़े हैं तुम माताई जगाती हो स्वर्ग का मालिक बनाती हो इसमें मेजारिटी माताओं की है इसलिए वंदे मातरम गाया जाता है बीश्म पिता महा आदी को भी तुमने ही बाण मारे है मन मनाबो मध्या जीबो का बाण कितना सहज है इनी बाणों से तुम माया पर जीत पा लेते हो तु 21 जन कभी कर्म कूटने की दर्कार नहीं 淡े तुम यवर विल्धी बनते हो अनेक बार तुम स्वर्ग के मालिक बने हो राज्य लिया और फिर गवाया है तुम ब्रामान कुल बुष्ण ही लियोly तूम bringing कुलबुशन, हीरो हीरोईन का पार्ट बजाने वाले ड्रामा में सबसे उंचा पार्ट तुम बच्चों का है, तो ऐसे उंच बनाने वाले बाप के साथ बहुत लव चाहिए, बाबा आप कमाल करते हो, ना मन, ना चित हमको तोड़े ही पता था, हम सो नाराइन थे, बाबा कह पते हैं, तुम सो नाराइन, अत्वा सो लक्ष्मी, देवी देवताते, फिर पुनर्जन्म लेते लेते, असुर बन गए हो, अभी फिर पुरुशार्थ कर वर्सा पाऊ, जितना जो पुरुशार्थ करते हैं, साक्षार्थ कर होता रहता है, राजियोग, एक बापने ही सिक सकलाया था, सच्चा सच्चा, सहज राजियोग तो, तुम अभी सिकला सकते हो, तुमारा फर्स है, बाप का पहचान, सबको देना, सभी नीदन के बन पड़े हैं, यहां बाते भी कल्प पहले वाले, कोटों में कोई ही समझेंगे, बाबा ने समझाया है, सारी दुनिया में माहान मुर्क देखना हो तो यहां देखो, बाप जिसने 21 जन्मों का वर्सा दिया है, उनको ही फारकती दे देते हैं, बाप जिन से 21 जन्मों का वर्सा मिलता है, उनको फारकती दे देते हैं, यहां भी ड्रामा में नून्ध हैं, अभी तुम स्वयम इश्पर की अवलाद हो फिर देवताक शत्रिय, वैश्य शूद्र की अवलाद बनेंगे अभी असुरी अवलाद से इश्परिय संतान बने हो बाप परमदाम से आकर पतित से पावन बनाते है तो कितना शुक्रिया मनाना चाहिए बक्ती मार्ग में भी शुक्रिया करते रहते है दुक में तोड़े ही शुक्रिया मानते है अभी तुमको कितना सुक मिलता है तो बहुत लव होना चाहिए हम बाप से प्यार से बात करेंगे तु क्यों नहीं सुनेंगे connection है ना रात को उठकर बाप से बाते करनी चाहिए बाबा अपना अनुबव बतलाते रहते है मैं बहुत याद करता हूँ बाबा की याद में आसू भी आ जाते है हम क्या थे बाबा ने क्या बना दिया है ततत्वं तुम भी वां बनते हो योग में रहने वाले को बाबा मदद भी देते है आपे ही आंक कुल जाएगी, कटिया हिल जाएगी बाबा बहुतों को उटाते है, बेहत का बाप, कितना रहम करते है तुम यहां क्यूं आये हो, कहते हो, बाबा बविश्य में श्री नाराइन को वरने की शिक्षा पाने आये है अत्वा लक्ष्मी को वरने के लिए यहां इम्तहान पास कर रहे है कितना वंडर्फुल स्कूल है, कितनी वंडर्फुल बाते है बड़े ते बड़ी युनिवर्सिटी है, परन्तु गाडली युनिवर्सिटी नाम रखने नहीं देते है एक दिन जरूर मानेंगे, आते रहेंगे, कहेंगे बरोबर कितनी बड़ी युनिवर्सिटी है बाबा तु अपने नैनों पर बिटा कर तुमको पढ़ाते हैं, कहते हैं तुमको स्वर्ग में पहुंचा देंगे तो ऐसे बाबा से कितनी बाते करनी चाहिए, फिर बाबा बहुत मदद करेंगे जिनके गले गूटे हुए है, उनका ताला कोल देंगे रात को याद करने से बहुत मज़ा आएगा, बाबा अपना अनुबव बतलाते है मैं कैसी बाते करता हूँ अम्रुत वेले, बाब बच्चों को समझाते है कबरदा रहना कुल को कलंकित नहीं करना, पांच विकार, दान में दे, फिर वापिस नहीं लेना अच्छा, मीटे मीटे सिकिलदे बच्चों प्रती, मात पिता बाब तादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग, रुहानी बाब की रुहानी बच्चों को नमस्ते, हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाब तादा को याद प्यार और गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस 1. बाप का प्रिय बनने के लिए रहम दिल बन, सर्विस पर ततपर रहना है, सपुत आगनाकारी बन, सच्छा योगी वाँ ग्ण्यानी बनना है 2. अम्रुत वेले उट बाप से बहुत मीटी मीटी बाते करना है, बाप का शुक्रिया मनाना है, बाप की मदद का अनुबव करने के लिए मोस्ट बिलवेड बाप को बड़े प्यार से याद करना है 2. वरदान, पुरानी देह, वाँ दुनिया की सर्व आकर्षणों से सहज और सदा दूर रहने वाले राजरुशी बवात, राजरुशी अर्थात, एक तरफ सर्व प्राप्ती के अधिकार का नशा और दूसरे तरफ बेहत के वैराग्य का अलोकिक नशा 2. वर्तमान समय, इन दोनों अभ्यास को बढ़ाते चलो, वैराज्य माना किनारा नहीं, लेकिन सर्व प्राप्ती होते भी हत की आकर्षण, मन बुद्धी को आकर्षण में ना लाए, संकल्प मात्र भी अधिनता ना हो, इसको कहते है राजरुशी अर्थात, बेहत के वैरा दूर रहने वाले श्लोगन सैंस के साधनों को यूज करू, लेकिन अपने जीवन का आदार नहीं बनाओ, अच्छा, ओम शांती